अभी जो बजट आया वो काफ़ी अच्छा है, पीपल फ्रेंडली है और लोगों के हित में ही ये बजट दिया गया है।
मुझे लगता है bihar के अंदर अच्छा मैसेज गया है, क्योंकि बजट आपने देखा होगा हर डिपार्टमेंट लगभग बढ़ा है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar में बजट सत्र को लेकर के जनता का जो उम्मीद था, कहीं ना कहीं उस उम्मीदों पर जो है थोड़ा जो है विराम दिखा, लेकिन कहीं ना कुल मिलाकर देखा जाए तो इस बार का जो बजट है वह पैरेलल है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं bihar सरकार में मंत्री सु-, सुमित कुमार। पहले इनसे जान लेते हैं, उसके बाद हम जमा खान से जानेंगे। सर, इस बार का बजट सत्र कैसा है, bihar के हित में है या क्या है?
काफ़ी अच्छा बजट है और ये जनहितकारी है और पीपल फ्रेंडली बजट है ये, जिसमें कि आम जनमानस को काफ़ी कुछ मिलने जा रहा है।
हम्म। निश्चित तौर पे, लेकिन एक सवाल यह भी है कि कुछ लोगों ने यह, अ, ब-, आरोप लगाया कि इस बार का जो बजट है उसमें कुछ जो है और ज़्यादा ग्रोथ होना चाहिए था, जब वो ग्रोथ जो है इस बार नहीं कुछ है।
नहीं, ठीक है, उनका अगर जो सुझाव है अगर वैसा होगा तो हम लोग निश्चित तौर पे हम लोग ये करेंगे, लेकिन अभी जो बजट आया वो काफ़ी अच्छा है, पीपल फ्रेंडली है और लोगों के हित में ही ये बजट दिया गया है।
हम्म। अ, इससे विकास और भी ज़्यादा उसमें रफ्तार आएगी, डबल इंजन की सरकार है और निश्चित तौर पे।
काफ़ी अच्छा विकास होगा, बिल्कुल हम लोग आगे बढ़ेंगे और लोकसभा अभी चुनाव भी आने वाला है और इसमें कुछ हो सकता है काम थोड़े बहुत चुनाव की वजह से बाधित हो, लेकिन चुनाव के बाद हम लोग फिर से उसी रफ्तार से काम करेंगे।
हाँ, निश्चित तौर पे अब तो सब कुछ है जो है माहौल जो है अब नॉर्मल हो चुका है। अब ऐसे में खाली एक बचा जो है शेष काम जो बचे हुआ है वो मंत्रिमंडल का है, तो वो कब तक ये लग रहा है?
वो भी बहुत शीघ्र हो जाएगा। पिछली बार भी हमने आपने कहा, आप लोगों ने पूछा था कि विभागों का बंटवारा कब होगा, हमने कहा बहुत शीघ्र और उसी दिन हो गया।
हम्म,
और आज भी मैं कह रहा हूँ कि बहुत शीघ्र मंत्रिमंडल का भी बंटवारा हो जाएगा।
निश्चित तौर पे तो हमारे साथ बात करने के लिए हैं पूर्व मंत्री जमा खान। बजट को लेकर के क्या आपकी राय है?
मुझे लगता है bihar के अंदर अच्छा मैसेज गया है, क्योंकि बजट आपने देखा होगा हर डिपार्टमेंट लगभग बढ़ा है और हमारे नेता बराबर bihar के बारे में चिंतित रहते भी हैं और सरकार जब भी हमारी रही है तो कुछ ना कुछ जब भी बजट हुआ है तो बढ़ाते चले गए हैं।
हम्म। इस बार का बजट में कुछ ऐसा खास नहीं है, आप कह रहे हैं कि बढ़ाया गया है, लेकिन, अ, जो पिछले बार का जो बजट था कुछ लगभग उसी में कुछ किसी को बराबर में रखा गया है और हल्का ही जो है उसमें
नहीं बढ़ा है, नहीं लगभग लगभग बढ़ा है। देखिए, आवश्यकता के अनुसार बढ़ा है।
आवश्यकता के
रही सवाल हमारे bihar के लिए, हमारे नेता आज से 2005 से जब से इनको हाथ में बागडोर मिला है तब से उन्होंने बजट बढ़ाने का काम किया है और bihar में हमेशा विकास देने का काम किया है।
हम्म, हम्म,
आज जो नई सरकार बनी है, जो आपने देखा होगा, जो आने के बाद जो प्रदेश पूरे bihar प्रदेश जो मैसेज गया है विकास को लेकर, जो लोग पहले चिंतित रहते थे उसके लेकर वो संतुष्ट हैं।
हम्म,
आने वाले दिनों में निश्चित तौर पर हमारा बजट के साथ साथ विकास भी होगा, जो हमारे नेता ने पहले भी कहे हैं, आज भी कहते रहे हैं, हम लोग निर्देशित करते रहते हैं।
निश्चित तौर पे, अ, मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर कहा जा रहा है आप भी मंत्री के रेस में हैं।
देखिए, तो वक्त बताएगा। हम लोग अपने नेता के सिपाही हैं, अपने नेता के कार्यकर्ता हैं, अनुशासित सिपाही हैं।
हम्म।
हमारे नेता का जो निर्णय होगा वो निर्णय हम सबका होगा। हम लोगों के नेता के निर्णय पर bihar के विकास को चलते भी हैं।
निश्चित तौर पे तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था bihar सरकार में मंत्री, अ, सुमित कुमार का और bihar सरकार में पूर्व मंत्री जमा खान का। बजट सत्र बजट को लेकर के जो है इन्होंने कहा कि इस बार का जो बजट है निश्चित तौर पे डबल इंजन की सरकार में bihar का विकास होगा और भी इसमें जो है गति आएगी। सहयोगी अभिजीत के साथ News4Nation patna.